केरल में एक बेजुबान हथनी के साथ हुई दर्दनाक घटना से पूरा देश स्तब्ध है। सभी का यही सवाल है कि आखिर कोई ऐसा कैसे कर सकता है। हथनी के साथ हुई इस घटना को लेकर सभी के अंदर गुस्सा है, जो सोशल मीडिया पर साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। इस घटना को लेकर Bollywood सेलिब्रिटीज के रिएक्शन भी सामने आए हैं। इस घटना को लेकर अक्षय कुमार, श्रद्धा कपूर, अनुष्का शर्मा, कपिल शर्मा जैसे कई Bollywood कलाकारों ने अपना गुस्सा जाहिर किया है। अक्षय कुमार ने लिखा, हो सकता है कि जानवर कम जंगली हो और इंसान कम इंसान। हथनी के साथ ऐसा क्यों हुआ? दिल दहला देने वाला, अमानवीय और अस्वीकार्य है। दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। वहीं एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा ने केरल के मुख्यमंत्री को टैग करते हुए एक इंस्टाग्राम पोस्ट शेयर की है, जिसमें उन्होंने हथनी और उसके अजन्मे बच्चे के बीच काल्पनिक बातचीत का स्केच को साझा किया है। पोस्ट के कैप्शन में अभिनेत्री ने हाथी को कैसे मारा गया इसकी पूरी कहानी को विस्तार से बताया और लिखा कि किसी को भी जो आवारा कुत्ते पर पत्थर फेंकता है, किसी भी जीवित आत्मा को चोट पहुंचाता है, एक ही है। इनमें से बहुत से जानवर इंसानों पर भरोसा करते हैं क्योंकि अतीत में उनके द्वारा मदद की गई है। ये क्रूरता है। जब आपके पास सहानुभूति और दया की कमी होती है तो आप इंसान कहलाने के लायक नहीं होते। किसी को चोट पहुंचाना मानवीय नहीं है। जब तक दोषियों को सबसे खराब तरीके से दंडित नहीं किया जाता, तब तक ये दुष्ट राक्षस कानून से कभी नहीं डरेंगे। अभिनेत्री श्रद्धा कपूर ने ट्वीट किया, किस तरह कैसे हो सकता है? क्या लोगों के पास दिल नहीं है? मेरा दिल टूट गया है। अपराधियों को सख्त से सख्त सजा देने की आवश्यकता है। दिया मिर्जा और रणदीप हुड्डा जैसे कलाकारों ने भी दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का आग्रह किया है। वहीं कपिल शर्मा ने ट्वीट करते हुए कहा कि हमारे बेजुबान दोस्त को न्याय मिलना चाहिए। और भी कई Bollywood सेलिब्रिटीज ने इस घटना पर अपना गुस्सा जाहिर करते हुए दोषियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की मांग की है। आपको बता दें कि केरल के मलप्पुरम में एक गर्भवती हथनी को कुछ लोगों ने विस्फोटक से भरा अनानास खिला दिया, जिसके बाद हथनी बुरी तरीके से घायल हो गई थी। वो तीन दिन तक नदी के पानी में खड़ी रही और अपने दर्द को मिटाने की कोशिश करती रही, लेकिन उसकी कोशिशें कामयाब नहीं हुई और आखिरकार उस हथनी ने दम तोड़ दिया। सोशल मीडिया पर इस घटना को लेकर लोग लगातार अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं और उस बेजुबान हथनी के लिए न्याय की मांग की जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.